हेलो स्टूडेंट, मैं uttam dwivedi, आप सभी का स्वागत है। देखिए, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं दर्पण की सेकेंड क्लास। हम लोगों ने इससे पहले क्या पढ़ा था, देखिए कि मुख्य फोकस क्या होता है दर्पण में, गोलीय दर्पण में ही वक्रता केंद्र क्या होता है, ध्रुव क्या होता है, इनके बारे में हम लोगों ने चर्चा की थी। अब आज हम लोग समझते हैं कि यदि हम किसी दर्पण से प्रतिबिंब बनाना चाहते हैं तो वह प्रतिबिंब कैसा प्राप्त होगा और कहाँ पे प्राप्त होगा, इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। देखिए, किसी भी यदि दर्पण से हम किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाना चाहते हैं तो प्रतिबिंब बनाने के लिए कम से कम दो किरणें प्रकाश की किसी बिंदु पर मिलनी चाहिए। यदि दो किरणें किसी बिंदु पर मिलती हैं या मिलती हुई प्रतीत होंगी तो उस बिंदु पर हमें क्या प्राप्त होगा, प्रतिबिंब प्राप्त होगा। अब प्रतिबिंब बनाने के कुछ नियम होते हैं। अब इनमें से जो नियम है इनको हम लोग क्रमबद्ध तरीके से पढ़ लेते हैं। तो देखिए, पहला नियम होता है कि यदि कोई किरण वक्रता केंद्र से डाली जाती है, वक्रता केंद्र से जाती है, तो वह वक्रता केंद्र से ही वापस लौट आती है, वक्रता केंद्र से वापस लौटती है। कहने का अर्थ क्या है, देखिए, कहने का अर्थ है कि यदि कोई प्रकाश की किरण है वह वक्रता केंद्र से जाएगी तो वह उसी मार्ग से वापस लौट आएगी। यदि हम चित्र में समझना चाहें तो हम मान लेते हैं यह कोई दर्पण है और इस पर यदि बाहरी भाग पर पॉलिश है तो यह कौन सा दर्पण हो गया, अवतल दर्पण। अब यदि अवतल दर्पण की बात की गई है तो यहां पर यह ध्रुव हो गया, इसको हम पी मान ले रहे हैं। इसका कहीं ना कहीं क्या होगा, केंद्र होगा, तो हम मान ले रहे हैं कि यहां पर क्या है, केंद्र है, सी। अब अभी क्या कहा कि केंद्र से होकर जाने वाली जो रेखा है, प्रकाश की किरण आएगी, केंद्र से होकर जाएगी, तो जो केंद्र से होकर जो रेखा जाती है वह वापस भी किसी मार्ग, किस मार्ग से आएगी, वक्रता केंद्र से ही वापस लौट जाती है। अब ऐसा क्यों होता है, कारण क्या होता है? देखिए, कारण सिंपल सा है कि हम लोगों ने परावर्तन का नियम पढ़ा हुआ है और परावर्तन के नियम में पढ़ाया था कि जो आपतित किरण है, परावर्तित किरण है, अभिलंब के साथ यदि आई और आर कोण बनाते हैं तो कोण आई बराबर होता है कोण आर। अब यदि हम कहें प्रकाश की किरण अभिलंब से ही आ रही है तो आई का मान हो जाएगा जीरो, तो किरण वापस भी क्या होगी, जीरो अंश पर ही जाएगी। इसका मतलब है वापस भी उसी मार्ग से लौटेगी। तो कहां से लौटेगी, अभिलंब से। अब यहां पर जो वक्रता केंद्र है यह केंद्र होता है और केंद्र क्या होता है कि ये परिधि है। परिधि पर यदि हम स्पर्श रेखा खींचें तो वहां पर 90 अंश का कोण बनाता है। कहने का अर्थ है कि ये जो वक्रता केंद्र से जाने वाली रेखा है यह यहां पर कार्य क्या करती है, अभिलंब का। और यदि अभिलंब का कार्य करेगी तो अभिलंब से जाने वाली रेखा अभिलंब से ही वापस लौटती है। तो यहां पे आपको पहला पॉइंट याद रखना है कि वक्रता केंद्र से जाने वाली रेखा वक्रता केंद्र से ही वापस लौटती है। अब बात करते हैं दूसरे नियम की।
देखिए, यदि दूसरे नियम की बात करें तो दूसरा नियम हम लोग पढ़ चुके हैं। इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि यदि मुख्य अक्ष के समांतर रेखा आती है तो वह कहां से होकर जाती है, मुख्य फोकस से। तो यदि हम कहें कि इस दर्पण में मुख्य अक्ष के समांतर रेखा डाल दें तो मुख्य अक्ष के समांतर होकर जाने वाली रेखा सदैव मुख्य फोकस से वापस लौटती है। क्या बताया कि मुख्य अक्ष के समांतर जो रेखा जाती है वह कहां से होकर जाएगी, मुख्य फोकस से जाती है। ठीक है, अब आपको यह बात समझ में आई होगी। अब हम एक बात और ध्यान रखते हैं कि जो किरण होती है वह हमेशा उत्क्रमणीयता फॉलो करती है। प्रकाश की किरण, उत्क्रमणीयता का अर्थ होता है जिस मार्ग से आई है उसी मार्ग से वापस लौटती है। इसी आधार पर यह तीसरा नियम कार्य करता है। तीसरा नियम क्या होता है, देखिए कि यदि कोई प्रकाश की किरण मुख्य फोकस से डाल दी जाए, अब मुख्य अक्ष के समांतर नहीं जा रही है, अब वह कहां से जा रही, मुख्य फोकस से। तो अभी बताया कि मुख्य अक्ष के समांतर होकर जाने वाली रेखा कहां से आती है, मुख्य फोकस से। अब मुख्य फोकस से जाने वाली रेखा कहां से जाएगी, तो मुख्य अक्ष के समांतर। क्या बताया कि मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरण मुख्य फोकस से जाती है और मुख्य फोकस से होकर जाने वाली किरण मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। तो आपको तीन नियम याद रखने हैं। पहला, वक्रता केंद्र वाली जो किरण होगी वो उसी मार्ग से वापस लौटेगी। दूसरा क्या याद रखना है कि मुख्य अक्ष के समांतर रेखा फोकस से जाएगी और फोकस वाली रेखा मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पर कि किसी दर्पण के द्वारा प्रतिबिंब यदि बनाते हैं तो प्रतिबिंब कितने प्रकार के बनते हैं और किस दर्पण में कितने प्रतिबिंब प्राप्त होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं अवतल दर्पण की। तो पहले नंबर में आते हैं हम अवतल दर्पण के लिए। अब यदि अवतल दर्पण की बात करें तो देखो, अवतल दर्पण से अगर हमें प्रतिबिंब बनाने हैं तो पहले तो वस्तु को रखना हमें पता करना पड़ेगा। तो यदि हम अवतल दर्पण इसको बनाएं तो अवतल दर्पण में क्या होगा, उभरे हुए भाग में पॉलिश होगी। तो यहां पर मध्य बिंदु जो परावर्तक तल का होगा यह ध्रुव होगा। सबसे पहले आपको यहां पर क्या बनाना होगा, फोकस, और फोकस से दोगुनी दूरी पर हम लोग बना देते हैं वक्रता केंद्र। अब देखो वस्तुओं को कहां कहां रख सकते हैं, पहले इस, इस स्थिति के बारे में जानते हैं कि वस्तुओं को किस स्थान पर रखा जा सकता है। सबसे पहले हम वस्तु को इतना दूर रख दें कि वस्तु की दूरी के बारे में हम ज्ञात ना कर सकें, कहने का मतलब है वस्तु की दूरी हो अनंत।
कहने का अर्थ है कि वस्तु की जो दूरी है वह कैसी नहीं है, नियत नहीं है, या कहा जाए वस्तु की दूरी जो है इनके फोकस और केंद्र की अपेक्षा बहुत दूर है। अनंत का अर्थ होता है ये जो दूरी ली गई है इसकी अपेक्षा जो दूरी हो वो बहुत अधिक हो। अब बात करते हैं, पहला पॉइंट तो हमें पता चल गया कि हम अनंत पर रख सकते हैं वस्तु। दूसरे पॉइंट की बात करें तो दूसरी वस्तु को हम कहाँ रख सकते हैं, अनंत और वक्रता केंद्र के मध्य। यानी कि दूसरी स्थिति हमारी हो सकती है कि वस्तु को हम रख सकते हैं अनंत और वक्रता केंद्र के मध्य। अब तीसरी स्थिति की बात करें तो तीसरी स्थिति हो सकती है कि हम कहाँ रख दें, केंद्र पर ही रख दें, वक्रता केंद्र पर रख देते हैं। चौथी स्थिति हमारी बन सकती है कि केंद्र और फोकस के मध्य रख दें। पांचवा, फोकस पर ही रख दें। और छठवीं स्थिति हमारी प्राप्त हो सकती है कि फोकस और ध्रुव के मध्य रख दें। ठीक है, तो किसी भी जो हमने अवतल दर्पण बनाया है, अवतल दर्पण में हमारी कितने प्रकार की स्थितियां बनेंगी, छह प्रकार की। और वह छह प्रकार की स्थितियां कौन सी होंगी, वस्तु की स्थिति पर डिपेंड करेंगी। पहला कि अगर अनंत पर रखी है वस्तु, दूसरा अनंत और सी के मध्य, तीसरा सी पर रखी वस्तु, चौथा सी और एफ के मध्य, पांचवा एफ पर वस्तु को रख दें या हम एफ और पी के मध्य रख दें। अब हम लोग एक एक करके इन सभी पॉइंटों को समझ लेते हैं कि इनमें अगर हम वस्तु को रखते हैं तो प्रतिबिंब हमें कहाँ प्राप्त होता है और कैसा प्राप्त होता है। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं अनंत पर यदि वस्तु को रख दें, वस्तु को कहाँ रखना है, अनंत पर। अब अनंत पर रखना है तो देखो हमको सबसे पहले तो फोकस बनाना होगा, फिर इसके बाद हमें क्या बनाना होगा, वक्रता केंद्र। अब इसके बाद बात करते हैं हमने वस्तु को कहाँ रख दिया, अनंत पर। और अनंत के बारे में अभी बताया ही कि वस्तु यदि अनंत पर रखी है तो वह दूरी नियत नहीं होगी। और पहले भी हम शुरुआत में आपको पढ़ा चुके हैं कि अनंत से आने वाली किरणें सदैव एक दूसरे के समांतर होती हैं। अब यदि अनंत पर कोई वस्तु रखी है तो अनंत पर दूरी तो हमारी नियत है नहीं, तो वस्तु की लंबाई भी हमें मालूम नहीं है। तो हम क्या करते हैं, इससे दो किरणें डाल देते हैं। एक किरण हम वक्रता केंद्र से डाल देते हैं, और अभी आप लोगों ने पढ़ा हुआ है कि वक्रता केंद्र से जाने वाली प्रकाश की किरण वक्रता केंद्र से ही वापस लौट जाएगी। तो वक्रता केंद्र से डाली हुई रेखा वक्रता केंद्र से ही वापस लौट रही है। अब दूसरी किरण कौन सी डालें, देखो हमारे पास तीन नियम हैं और तीनों नियमों में से कोई दो नियम फॉलो कराने हैं। तो दूसरी किरण हम कौन डाल सकते हैं, अगर हमने मुख्य अक्ष के समांतर कर दी रेखा, मुख्य अक्ष के समांतर, तो ये दोनों आपस में समांतर नहीं होंगी, और यदि दोनों आपस में समांतर नहीं होंगी तो वस्तु अनंत पर नहीं हो सकती, क्योंकि अभी आपको बताया कि अनंत पर रखी वस्तु में जो प्रकाश की किरणें आती हैं वो आपस में समांतर होती हैं। तो हम क्या करते हैं, इसके समांतर एक और रेखा डालते हैं जो मुख्य फोकस से होकर जाए।
अब यदि मुख्य फोकस से होकर रेखा गई है तो वह कैसी हो जाएगी? नियम नंबर थर्ड पढ़ाया है कि मुख्य फोकस से होकर जाने वाली रेखा मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। अब मुख्य अक्ष के यदि समांतर हो रही तो हम लोग देख रहे हैं कि ये दोनों किरणें इस बिंदु पर मिल रही हैं और जहां पर दोनों किरणें मिलेंगी वही क्या होगा? प्रतिबिंब होगा। तो इसको हम क्या करते हैं? मुख्य अक्ष से मिला देते हैं। अब मुख्य अक्ष से जब हमने मिलाया तो हमको प्रतिबिंब कहाँ प्राप्त हो रहा है? फोकस पर। अगर हम लोग देखें तो वस्तु मुख्य अक्ष से ऊपर की ओर रखी थी, प्रतिबिंब कहाँ आ रहा है? नीचे की ओर। और साथ में ये किरणें हमारी क्या है? परावर्तन के पश्चात मिल रही हैं, इसका मतलब है वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है। और हम लोग देखेंगे तो यहाँ वस्तु की लंबाई हमें पता नहीं है, या कहा जाए इसकी लंबाई कैसी है, बहुत बड़ी है। यहाँ पे हमें प्रतिबिंब कैसा प्राप्त हो रहा है? बहुत छोटा। तो हम क्या लिख सकते हैं कि यदि कोई वस्तु अनंत पर रखी है तो प्रतिबिंब कहाँ प्राप्त होगा? देखिए प्रतिबिंब जो प्राप्त होगा वह मुख्य फोकस पर प्राप्त होगा। दूसरा कैसा प्राप्त होगा? तो उल्टा प्राप्त होगा। तीसरा वास्तविक प्राप्त होगा, वा कह सकते हैं वस्तु से छोटा प्राप्त होगा। क्या बताया कि प्रतिबिंब उल्टा प्राप्त होगा, वस्तु से छोटा प्राप्त हो रहा है, कहां प्राप्त हो रहा है? फोकस पर, तथा कैसा प्राप्त हो रहा है? वास्तविक प्राप्त हो रहा है। अब आते हैं हम सेकंड नंबर की स्थिति पर। अब यदि हम कहें कि वस्तु को हम अनंत पर ना रखकर अनंत से पहले किसी बिंदु पर रख दें, अनंत से पहले का मतलब है अब हम वस्तु को क्या करते हैं, थोड़ा और ऊपर लिख लेते हैं यहाँ पे, अनंत व सी के मध्य रखें। सी का मतलब वक्रता केंद्र। अब अनंत व वक्रता केंद्र के मध्य यदि वस्तु को रख दें तो देखिए अनंत व वक्रता केंद्र के मध्य यदि वस्तु को रखना है तो हम लोग मान लेते हैं कि यह फोकस है और फोकस से दोगुने पर यहां पर क्या है, केंद्र है। अब वस्तु अनंत पर नहीं है, अब किसी बीच की दूरी पर है, इसका मतलब वस्तु की निश्चित लंबाई हो गई और निश्चित दूरी हो गई। यहां पे हम वस्तु को लिख सकते हैं ए बी। अब वस्तु यदि निश्चित दूरी पर रखी है तो यहां से प्रकाश की किरणें किसी भी दिशा में जा सकती हैं। अब हम क्या करते हैं, एक प्रकाश की किरण डाल देते हैं मुख्य अक्ष के समांतर। और नियम नंबर दूसरा आपको पढ़ाया कि मुख्य अक्ष के समांतर होकर जाने वाली प्रकाश की किरण कहां से होकर जाएगी, मुख्य फोकस से। तो यह मुख्य फोकस से चली गई। अब दूसरी किरण हम क्या कर सकते हैं, मुख्य फोकस से डाल सकते हैं तो वह मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी, या हम क्या कर सकते हैं, यहां पर वक्रता केंद्र से डाल सकते हैं। अब वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली रेखा वक्रता केंद्र से ही वापस लौटेगी। तो ये दोनों किरणें आपस में इस बिंदु पर मिल रही हैं, जिस बिंदु पर मिलेंगी वही क्या होगा, प्रतिबिंब होगा। इसको हम मुख्य अक्ष से मिला देते हैं।
मुख्य अक्ष से जब मिलाएंगे तो यह प्रतिबिंब हमको ए डैश बी डैश मान लेते हैं, इसको ए डैश बी डैश प्राप्त हो गया। अगर हम यहां ध्यान दें तो अब भी हमारा प्रतिबिंब कैसा प्राप्त हो रहा है, वास्तविक। क्यों? क्योंकि किरणें मिल रही हैं। दूसरा, यह वस्तु थी ऊपर की ओर, प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है नीचे की ओर, इसका मतलब प्रतिबिंब है वस्तु से उल्टा। तीसरा, यदि हम ध्यान दें तो वस्तु की लंबाई प्रतिबिंब की लंबाई की अपेक्षा अधिक है, इसका मतलब प्रतिबिंब कैसा प्राप्त हो रहा है, छोटा। तो क्या लिख सकते हैं कि प्रतिबिंब जो प्राप्त हो रहा है वह सी व एफ के मध्य, सी व एफ के मध्य। दूसरी चीज, कैसा प्राप्त हो रहा है, वास्तविक, उल्टा तथा वस्तु से छोटा, है ना। क्या बताया कि वास्तविक भी प्राप्त हो रहा है, उल्टा भी प्राप्त हो रहा है और वस्तु से छोटा प्राप्त हो रहा है। कहां प्राप्त हो रहा है, वक्रता केंद्र या वक्रता केंद्र व मुख्य फोकस के मध्य। अब आते हैं हम लोग तीसरे नंबर पे, थर्ड नंबर में। अब हम वस्तु को क्या करते हैं, थोड़ा और आगे ले जाते हैं। जब जब थोड़ा और आगे ले जाएंगे तो कहां पे बनेगा हमारा, अब यहां पे हम वस्तु को रख सकते हैं सी पर। सी का मतलब है वक्रता केंद्र पर। अब यदि हमने वस्तु को वक्रता केंद्र पर रखा तो अब हम लोग देखते हैं कि प्रतिबिंब कहां प्राप्त होगा। तो अब हम वस्तु को यहां रख देते हैं, सी पर रख दिया हमने। यह क्या है, वस्तु ए बी। अब यदि वस्तु रखी है ए बी, तो अब यहां से फिर से वही चीज है कि प्रतिबिंब बनाने के नियम में से कोई दो किरणें डालेंगे। एक किरण हम डाल देते हैं मुख्य अक्ष के समांतर, और हम लोगों ने पढ़ा है कि मुख्य अक्ष के समांतर वाली जो रेखा होती है वह मुख्य फोकस से होकर जाती है, तो मुख्य फोकस से चली गई। दूसरी किरण की बात करते हैं तो दूसरी किरण अब हम वक्रता केंद्र से तो डाल नहीं सकते क्योंकि यहां पे तो वस्तु ही रखी है। अब हम क्या करते हैं, तीसरे नियम की बात करते हैं कि यदि मुख्य फोकस से किरण डाल दी, अब मुख्य फोकस से होकर जाने वाली किरण क्या होगी, मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। अब यदि मुख्य अक्ष के समांतर हो गई तो दोनों किरणें कहीं ना कहीं जाकर मिल रही हैं। जहां पे मिल रही हैं इसको हम क्या करते हैं, मुख्य अक्ष से मिला देते हैं। जब मुख्य अक्ष से मिलाएंगे तो हमको प्रतिबिंब प्राप्त हो जा रहा है ए डैश बी डैश। कहां प्राप्त हो रहा है, तो हम लोग देख रहे हैं वक्रता केंद्र पर वस्तु रखी थी, वक्रता केंद्र पर भी हमारा ही क्या प्राप्त हो रहा है, प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है। कैसा प्राप्त हो रहा है देखेंगे तो देखो, वस्तु गई या वस्तु से प्रकाश की किरणें गई, परावर्तन के पश्चात किसी बिंदु पर मिल गई हैं, इसका मतलब मिल रही है वास्तव में, तो इसका अर्थ है वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है। और कैसा प्राप्त हो रहा है, उल्टा तथा वस्तु के बराबर। तो क्या लिख सकते हैं हम कि यदि कोई सी पर वस्तु रखी है तो उसका प्रतिबिंब कैसा प्राप्त हो रहा है, उल्टा, वास्तविक व वस्तु के बराबर।
तथा कहां प्राप्त हो रहा है अगर हम लोग लिखना चाहते हैं तो वक्रता केंद्र पर ही प्राप्त हो रहा है, वक्रता केंद्र पर, है ना। कहां पे प्राप्त हो रहा? वक्रता केंद्र पर ही प्राप्त हो रहा है। अब बात करते हैं आगे इसी पर, नंबर अगले पर आते हैं। तो नंबर फोर्थ में हम लोग लिखते हैं कि नंबर फोर्थ में यदि वस्तु को हम क्या करें, थोड़ा और आगे रख दें। थोड़ा और आगे रखने का मतलब है वक्रता केंद्र व मुख्य फोकस के मध्य रख दें। अब वस्तु को यदि वक्रता केंद्र व मुख्य फोकस के मध्य रखें तब इसका प्रतिबिंब कहां प्राप्त होगा, इसके बारे में चर्चा करते हैं। देखिए हम वस्तु को यहाँ पे वक्रता केंद्र या मुख्य फोकस के मध्य यहाँ पे हमने रख दिया। इस वस्तु का नाम लिख सकते हैं क्या, ए बी। अब फिर वही बात है कि यहां से हम क्या करें, दो किरणें कम से कम आपतित करें इस दर्पण पर। तो पहली किरण हम आपतित कर देते हैं मुख्य अक्ष के समांतर। अब मुख्य अक्ष के समांतर होकर जाने वाली किरण सदैव कहां से जाती है, मुख्य फोकस से, तो यह मुख्य फोकस से निर्गत हो गई। अब दूसरी किरण की बात करें तो दूसरी किरण कहां से डाल सकते हैं, मुख्य फोकस से डाल सकते हैं। और मुख्य फोकस से होकर जाने वाली किरण कैसी हो जाती है, मुख्य अक्ष के समांतर। यह मुख्य अक्ष के समांतर हो गई। अब मुख्य फोकस से होकर जाने वाली जो मुख्य अक्ष के समांतर हुई है रेखा, वह कहीं ना कहीं मिल रही है। जहां पे मिल रही है उसको हम क्या करते हैं, मुख्य अक्ष से मिला देते हैं। जैसे ही मुख्य अक्ष से मिलाएंगे तो हमको प्रतिबिंब क्या प्राप्त हो गया, ए डैश बी डैश। हम लोग देख रहे हैं ए डैश बी डैश कैसा है, वस्तु से बहुत बड़ा है। तथा अगर बात करें कहां पे प्राप्त हो रहा है तो सी के आगे, तो इसका मतलब सी और अनंत के मध्य। बात करें कैसा प्राप्त हो रहा है तो हमारी किरणें यहां पर मिल रही हैं, इसका मतलब है प्रतिबिंब कैसा प्राप्त हो रहा है, वास्तविक। तो हम क्या लिख सकते हैं कि प्रतिबिंब प्राप्त होगा वास्तविक, और कैसा प्राप्त होगा, वस्तु से बड़ा तथा उल्टा। और कहां प्राप्त होगा अगर बात करें तो यहां पे प्राप्त हो रहा है, कहां पे, वक्रता केंद्र व अनंत के मध्य। अब आते हैं अगले नंबर पर कि यदि हम वस्तु को और आगे ले जाएं, आगे ले जाने का मतलब है अब सी और एफ की जगह हम वस्तु को एफ पर ही रख दें। एफ पर रखने का अर्थ है हम बोल सकते हैं इसको कि मुख्य फोकस पर रख दें। अब मुख्य फोकस पर यदि वस्तु रखी है तो उसका प्रतिबिंब कहां प्राप्त होगा, इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो यहां पे हम मुख्य फोकस एफ बना लेते हैं, यह सी हो गया। अब वस्तु को कहां रखा, मुख्य फोकस पर।
अब मुख्य फोकस पर रखी वस्तु का यदि प्रतिबिंब बनाना है तो देखिए प्रकाश की कम से कम दो किरणें डालनी पड़ेंगी। तो हम क्या करते हैं, पहली किरण जो डाल देते हैं वह मुख्य अक्ष के समांतर डालते हैं। अब मुख्य अक्ष के समांतर वाली किरण कहाँ से होकर जाती है, मुख्य फोकस से होकर जाती है, तो यह मुख्य फोकस से निकल गई। अब दूसरी किरण की बात करें, अब दूसरी किरण हम मुख्य फोकस से तो डाल नहीं सकते क्योंकि अगर किरण डालेंगे तो वहां दर्पण नहीं है। तो हम क्या करते हैं, अब दूसरी किरण को हम वक्रता केंद्र से डालते हैं। अब वक्रता केंद्र से किस प्रकार से, देखिए यहाँ पे वक्रता केंद्र से पहले हम लोग क्या करते हैं, डॉटेड करके आगे बढ़ाएंगे तो किरण हमारी कहाँ जा रही है, इस जगह दर्पण में टकरा रही है, और वापस कहाँ से लौटेगी, वक्रता केंद्र से। तो अगर हम लोग ध्यान दें तो ये दोनों किरणें आपस में कैसी हैं, तो बराबर दूरी में, मतलब समांतर है। और यदि किरणें समांतर होती हैं तो बताया था आपको कि यदि किरणें समांतर हों तो कहां जाकर मिलती हैं, अनंत पर। यदि किरणें समांतर आती हैं तो कहां से आती हैं, अनंत से। तो इसका अर्थ क्या निकला कि जो प्रतिबिंब प्राप्त होगा वो कहां प्राप्त होगा, अनंत पर। अनंत का मतलब है बहुत दूरी में प्राप्त होगा। कैसा प्राप्त होगा, तो देखिए वस्तु से बड़ा ही प्राप्त होगा, और कैसा प्राप्त होगा, उल्टा तथा वास्तविक। अब आते हैं अगले नंबर पर कि यदि हम वस्तु को और आगे ले जाएं, मुख्य फोकस और ध्रुव के मध्य रख दें, तब प्रतिबिंब कहां प्राप्त होगा। वस्तु को कहां रख दें, फोकस व ध्रुव के मध्य। अब फोकस व ध्रुव के मध्य रखना है तो सबसे पहले हम लोग फोकस बना लेते हैं, यह फोकस है मान लेते हैं, और यहां पर यह क्या है, वक्रता केंद्र सी। अब हमने वस्तु को रख दिया फोकस व ध्रुव के मध्य। अब यदि हम इससे प्रतिबिंब बनाना चाहते हैं तो फिर वही नियम कि हमें कम से कम क्या करना पड़ेगा, दो किरणें आपतित करनी होंगी। तो पहले हम क्या करते हैं, मुख्य अक्ष के समांतर एक रेखा आपतित करते हैं। जैसे ही मुख्य अक्ष के समांतर रेखा जाएगी तो वह कहां से होकर लौटेगी, देखिए मुख्य फोकस से, तो वह मुख्य फोकस से वापस लौटी। दूसरी किरण हम क्या करते हैं, वक्रता केंद्र से डाल देते हैं, और वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली किरण वक्रता केंद्र से ही वापस लौटेगी। अगर हम ध्यान दें तो ये किरणें क्या हो रही हैं, दूर जा रही हैं, यानी कि अब आगे जाकर कहीं नहीं मिलेंगी, क्योंकि दूर जा रही किरणें आपस में कहीं नहीं मिल सकती। तो इनको हम क्या करते हैं, डॉटेड करके पीछे मिला देते हैं, और यदि डॉटेड करके पीछे मिलाएंगे तो कहीं पर मिलती हुई प्रतीत हो रही होंगी। कहने का मतलब है ये किरणें इस बिंदु से आती हुई प्रतीत होंगी। इसका मतलब है हमारा प्रतिबिंब जो प्राप्त होगा वो दर्पण के पीछे इस बिंदु पर प्राप्त होगा। इसको हम मुख्य अक्ष से मिला देते हैं तो यह प्रतिबिंब ए डैश बी डैश प्राप्त हो गया।
अब यह जो ई डैश बी डैश है, ए बी का प्रतिबिंब है, और ए बी का प्रतिबिंब कैसा है अगर हम ध्यान दें तो प्रतिबिंब है हमारा यहाँ पर सीधा। अगर बात कर रहे हैं कैसा बना हुआ है, वास्तविक या आभासी, तो देखो डॉटेड किरणें बनाई गई हैं, मतलब किरणें यहाँ पर मिल नहीं रही हैं, प्रतीत हो रही हैं, तो इसका मतलब प्रतिबिंब कैसा है, आभासी। और बात करें कि यहाँ पर आभासी के साथ में वस्तु से छोटा है या बड़ा, तो देखिए वस्तु से प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, बड़ा बन रहा है। तथा कहाँ बनता है, तो आप लिखोगे दर्पण के पीछे। अब दर्पण के पीछे कोई स्थान तो है नहीं, क्योंकि यहाँ पर वक्रता केंद्र ध्रुव तो है नहीं यहाँ पर, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, केवल दर्पण के पीछे किसी भी स्थान पर क्या होता है, वस्तु से बड़ा सीधा तथा आभासी प्रतिबिंब प्राप्त होता है। अब एक बात हमेशा याद रखते हैं कि यदि प्रतिबिंब कभी उल्टा बने तो वह सदैव वास्तविक होता है। ये आपको याद रखना है कि यदि कभी भी किसी दर्पण से हम प्रतिबिंब बना रहे हैं और वह उल्टा प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है तो वह सदैव कैसा होगा, वास्तविक होगा। और यदि प्रतिबिंब कैसा प्राप्त हो, सीधा प्राप्त हो, तो वह सदैव आभासी होता है। ठीक है, तो हम लोगों ने अभी क्या पढ़ा, अवतल दर्पण के द्वारा प्रतिबिंब का बनना, हमने छह प्रकार पढ़े। पहला अनंत पर तो फोकस पर प्राप्त हुआ, दूसरा अनंत और सी के मध्य, तो हमको कहाँ पे प्राप्त हुआ था, यहाँ पर सी और एफ के मध्य। फिर हमने सी पर रखा तो प्रतिबिंब हमको सी पर ही प्राप्त हुआ, कहने का मतलब अनंत वाला फोकस पर बना। फिर अनंत व सी के मध्य रखी वस्तु थी तो सी व एफ के मध्य प्रतिबिंब प्राप्त हुआ। फिर सी पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब सी पर ही बना। फिर सी व एफ के मध्य वस्तु रखी तो उसका प्रतिबिंब सी व अनंत के मध्य रखा बना। अब बात करते हैं यदि एफ पर वस्तु रखी है तो प्रतिबिंब अनंत पर प्राप्त हुआ, और अंतिम स्थिति यदि फोकस और ध्रुव के मध्य रखा है तो प्रतिबिंब कैसा प्राप्त हो रहा है, दर्पण के पीछे। ठीक है, अब हम लोग देखो समझते हैं, हम लोगों ने अभी अवतल दर्पण के प्रतिबिंब का बनना समझा। अब हम आते हैं उत्तल दर्पण के द्वारा प्रतिबिंब के बनने को समझते हैं। तो देखो उत्तल दर्पण की यदि बात करते हैं तो उत्तल दर्पण क्या होता है, जिसमें आंतरिक भाग पर यानी कि दबे हुए भाग पर पॉलिश होती है, तो जो उभरा हुआ भाग होता है बाहरी भाग, उससे क्या होता है, परावर्तन होता है। अब बात करते हैं यदि उत्तल दर्पण में हम क्या करना चाहते हैं, फोकस और वक्रता केंद्र बनाना चाहते हैं, तो फोकस हमारा यहाँ पर दर्पण के पीछे प्राप्त होगा, तो फोकस यह हो गया। और साथ में यदि वक्रता केंद्र की बात करें तो केंद्र भी, क्योंकि गोला इसी ओर होगा तो केंद्र भी हमें क्या होगा, इसी ओर प्राप्त होगा। जिस कारण से यदि हम वस्तु को रखेंगे तो वस्तु की केवल दो स्थितियां होंगी, या तो वो वस्तु बहुत दूर है और बहुत दूर का मतलब अनंत पर, या फिर क्या होगा, कहीं पर किसी निश्चित स्थान पर होगी। तो इसलिए उत्तल दर्पण से केवल दो प्रकार के प्रतिबिंब प्राप्त होते हैं। पहला कि यदि कोई वस्तु अनंत पर रखी है, और यदि अनंत पर रखी है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ प्राप्त होगा? फोकस पर। तो सिंपल सा है, यदि अनंत पर रखी है तो प्रकाश की किरणें कैसी आएंगी? समांतर आएंगी। और समांतर जो किरणें होती हैं वह कहाँ से होकर जाती हैं? मुख्य फोकस से। लेकिन यहाँ पर क्योंकि उत्तल दर्पण है तो यहाँ पे किरणें क्या होंगी? फैलेंगी, बाहर की ओर जाएंगी, जिस कारण से उत्तल दर्पण के फोकस से जाती हुई प्रतीत होंगी, ना कि जाएंगी वास्तव में। इसका अर्थ क्या निकलेगा कि यदि हम डॉट डॉट करके मिलाएंगे इन किरणों को तो हमें कहाँ मिलती हुई प्रतीत होंगी? फोकस पर। तो प्रतिबिंब कहाँ प्राप्त होगा? फोकस पर। अब यदि हम कहें कि वस्तु को अनंत के स्थान पर किसी और जगह पर रख दें, कहने का मतलब है किसी निश्चित दूरी पर, निश्चित दूरी पर, तब उसका प्रतिबिंब कहाँ प्राप्त होगा? तब हम लोग समझते हैं इसमें कि हम क्या करते हैं, वस्तु को किसी निश्चित दूरी पर रख लेते हैं। अब मान लेते हैं यह कोई वस्तु है और इस वस्तु का नाम है ए बी। इसको क्या किया, दर्पण के सामने एक निश्चित दूरी पर रख दिया। तो फिर दर्पण में हमने अभी पढ़ाया है कि जो परावर्तन के दर्पण के द्वारा प्रतिबिंब बनाने के तीन नियम हैं, उनमें से किसी दो नियम को फॉलो कराएंगे तो हम क्या करते हैं, मुख्य अक्ष के समांतर एक रेखा डाल देते हैं। अब मुख्य अक्ष के समांतर होकर जाने वाली रेखा सदैव कहाँ से होकर जाती है? मुख्य फोकस से। इसका मतलब है यह मुख्य फोकस से जाती हुई प्रतीत होगी क्योंकि उत्तल दर्पण है। अब दूसरी किरण हम क्या करते हैं, वक्रता केंद्र से डालते हैं। तो वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली रेखा जो होगी वह वक्रता केंद्र से ही वापस लौटेगी। तो यह वक्रता केंद्र पर जाएगी नहीं, वक्रता केंद्र पर जाती हुई प्रतीत होगी, तो यह क्या होगी, उसी मार्ग से वापस लौट जाएगी। अब ये दोनों किरणें इस बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत हो रही हैं और जिस बिंदु पर मिलती हैं वही क्या होता है, यहाँ पर प्रतिबिंब होता है। इसका मतलब है यहाँ प्रतिबिंब आपको प्राप्त हो जाएगा ए डैश बी डैश, और वह कहाँ प्राप्त हो रहा है, फोकस व ध्रुव के मध्य। यदि हम ध्यान दें तो हमारी वस्तु थी मुख्य अक्ष से ऊपर, तो प्रतिबिंब भी कहाँ बन रहा है, मुख्य अक्ष से ऊपर। इसका अर्थ क्या निकला, प्रतिबिंब कैसा है, सीधा है। अब प्रतिबिंब यदि सीधा है तो कैसा होगा, अभी अभी समझाया था कैसा होगा, आभासी। यदि हम यहां पर बात करें तो यहां पर भी हमको समझ में आ रहा है कि दर्पण के पीछे प्रकाश की किरण जाएगी तो है नहीं, दर्पण के पीछे प्रकाश की किरण जो है वो डॉट डॉट करके हमने मिलाई है, इसका मतलब मिलती हुई प्रतीत हो रही है। तो आप क्या बोलोगे, प्रतिबिंब प्राप्त होता है आभासी।
कैसा प्राप्त हो रहा है? सीधा। तथा अगर हम लोग ध्यान दें तो वस्तु से कैसा है? छोटा। कहां प्राप्त हो रहा है? तो फोकस व ध्रुव के मध्य, है ना। कहां प्राप्त होगा? फोकस व ध्रुव के मध्य। तो उत्तल दर्पण से दो प्रकार के प्रतिबिंब बनेंगे, एक मुख्य फोकस पर प्राप्त होगा जब वस्तु अनंत पर रखी होगी, और दूसरा कहां पर, यदि कोई वस्तु किसी निश्चित दूरी पर रखी है तो फोकस व ध्रुव के मध्य आभासी, सीधा तथा छोटा प्राप्त होता है। अब हम लोग थोड़ा आते हैं, कुछ क्वेश्चन आपके बोर्ड में पूछे जाते हैं और क्वेश्चनों में क्या होता है, पूछ देता है उस दर्पण का नाम बताइए जिससे वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त होता है। तो देखिए वास्तविक प्रतिबिंब की बात करें तो वास्तविक प्रतिबिंब केवल और केवल अवतल दर्पण से प्राप्त होता है, इसलिए आप क्या बोलोगे, अवतल दर्पण बोलोगे यहां पे कि वास्तविक प्रतिबिंब किससे प्राप्त होगा, अवतल दर्पण से। अब आपसे पूछा जाएगा ऐसा दर्पण बताइए जिससे आभासी प्रतिबिंब प्राप्त होता है। तो देखो आभासी तो अवतल से भी प्राप्त होता है और उत्तल से भी प्राप्त होता है, लेकिन अगर यहीं पर क्वेश्चन आपसे क्या कर दे, थोड़ा घुमा के पूछ दे, आपसे कह दिया जाए वह दर्पण बताइए जिससे सदैव आभासी प्राप्त होता है। सदैव का मतलब है उसके द्वारा आभासी के अलावा कोई और प्रतिबिंब नहीं बनेगा, तो आप क्या बोलोगे, उत्तल दर्पण। और आपसे क्वेश्चन पूछ दे वह दर्पण बताओ जिससे दोनों प्रकार के प्रतिबिंब प्राप्त होते हैं, आभासी और वास्तविक, तो आप क्या बताओगे, अवतल दर्पण। अब अगला क्वेश्चन और एक और आता है कि वह दर्पण बताइए जिससे आभासी तथा वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त होता है। तो देखिए वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब किसमें प्राप्त हुआ था, अवतल दर्पण में, तो आप क्या बोलोगे, अवतल दर्पण। आपसे इसी में क्वेश्चन फिर पूछता है वह दर्पण बताइए जिसमें आभासी तथा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है। तो वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है किसमें, उत्तल दर्पण में। ठीक है, तो यहां पर दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनते हैं उनसे हमारे ये कुछ क्वेश्चन बनते हैं, स्थितियों से प्राप्त होते हैं, तो स्थितियां आपको समझा चुके हैं। आज की क्लास में बस इतना ही पढ़ते हैं। इन सभी जो प्रतिबिंब बनाए हुए इनको आप लोग स्वयं बनाइए और इनको आप रिवाइज करिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।